हेलो welcome back guys, स्वागत है आपका डिफेंस रिसर्च ऑफिशियल सब्सिडी for stocks. So guys आज है 28 September 2022 और इस वीडियो में आज एक बार फिर से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स एंड टारगेट्स आने वाले इस Thursday weekly expiry plus monthly expiry में कैसे हो सकते हैं। सबसे पहले शुरुआत करेंगे आज का बाजार हमारा कैसा गया। निफ्टी आज गैप डाउन के साथ बाजार ओपन हुआ और एग्जैक्ट सपोर्ट बनाया आज 16,825 का। उसके बाद मार्केट में अच्छा खासा रिकवरी आया, 17,000 के लेवल को मार्केट ने इंपॉर्टेंटली तोड़ा जरूर था पर उसके ऊपर मार्केट सस्टेन नहीं कर पाया। निफ्टी बैंक की बात करी जाए तो निफ्टी बैंक में भी लगभग गिरावट डेढ़ परसेंट के आसपास की है और काफ़ी ज़्यादा गिरावट है, निफ्टी के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा गिरा है बैंक निफ्टी। अब यहाँ से देखिए दिक्कत क्या हुआ, रात को जो हम लोग एनालाइज कर रहे थे मार्केट के बारे तो उस वक्त तक डाउ जोन और नैस्डैक दोनों आप देख सकते हैं कि तेज़ी के साथ चल रहे थे। नैस्डैक के अंदर लगभग दो परसेंट की तेज़ी थी और डाउ जोन के अंदर तेज़ी लगभग एक परसेंट के आसपास की थी, लेकिन क्लोजिंग आते आते दोनों मार्केट के अंदर जो है काफ़ी अच्छी खासी गिरावट के साथ बाज़ार क्लोज हुए और इसीलिए ओवरनाइट सब कुछ चेंज हो गया और ये जो हमने लेवल्स निकाले थे ये सारे के सारे क्या हो गए, बेकार हो गए। एंड इसके बाद बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी के भी सारे लेवल्स क्या हो गए, बेकार हो गए। लेकिन जैसे ही मार्केट में हम लोगों ने देखा कि गैप डाउन काफ़ी बड़ा हो रहा है और अगेंस्ट हमारे एक्सपेक्टेशन हो रहा है, जबकि हमारे एक्सपेक्टेशन देखिए आज गैप अप हो सकता है, गैप अप में सत्रह हज़ार दो सौ तक के टारगेट आ सकते हैं, पर जब लगा कि नहीं आज ये लोग ये लेवल्स काम नहीं करने वाले तो हम लोगों ने आपको लाइव अपडेट दिया मार्केट खुलने से पहले। ये आज का अपडेट है। टेलीग्राम जो हमारा EduMcStark का ऑफिशियल चैनल है, यहाँ पर हम लोगों ने आपको नौ बज के आठ मिनट पर अपडेट किया था कि हम लोग पंद्रह मिनट एटलीस्ट वेट करेंगे, मार्केट देखते हैं कहाँ पर जाता है। जब मार्केट सोलह हज़ार आठ सौ पच्चीस का लो बना चुकी थी तो बॉटम फॉर्मेशन कर चुकी थी और उस वक्त मार्केट लगभग सोलह हज़ार आठ सौ चालीस के आसपास थी, तो हमने यहाँ पर आपको जो टारगेट दिया था वो सोलह हज़ार आठ सौ नब्बे से लेकर के नौ सौ पच्चीस का आपको रिवाइज़ कराया था कि मार्केट का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है सोलह आठ सौ का। और आपने देखा कि मार्केट ने उसके बाद सोलह हज़ार नौ सौ पच्चीस का भी टारगेट हिट किया, सोलह हज़ार नौ सौ पचास भी मार्केट गया, सोलह हज़ार नौ सौ पचहत्तर भी मार्केट गया, इवन सत्रह हज़ार सैंतीस के आसपास तक आई थिंक मार्केट गया था। चालीस का जो लेवल था जो कल हम लोगों ने सपोर्ट निकाला था वो मार्केट ने एज अ रेजिस्टेंस फेस किया सत्रह हज़ार चालीस का। तो अब इसके बाद सवाल ये आता है तो ठीक है आज जो भी था जैसा भी था दिन निकल गया, लेकिन कल का सेशन कैसा रह सकता है, तो उसके लिए हम लोग वापस आते हैं और सबसे पहले ग्लोबल मार्केट का मूड माहौल चेक कर लेते हैं। हमारी मार्केट में गिरावट है। अब आते हैं अमेरिकन मार्केट। डाउ जोन्स फिलहाल तीस पॉइंट की तेज़ी के साथ है और नैस्डैक के अंदर गिरावट है चालीस पॉइंट्स की। एस एन पी फाइव हंड्रेड के अंदर दो पॉइंट के आसपास की तेज़ी है जो कि कुछ खास नहीं है, यानी अमेरिकन मार्केट अभी भी यहाँ पर स्टेबल नहीं है, अभी भी यहाँ पर जो है कन्फ्यूजन है तीनों के तीनों इंडाइसिस में। यूरोपियन मार्केट में, लंदन मार्केट में कुछ खास तेज़ी नहीं है। पेरिस मार्केट नेगेटिव है, फ्रैंकफर्ट डैक्स जर्मनी यहाँ पर भी नेगेटिव है, यानी ग्लोबल मार्केट अभी फ़िलहाल डरा हुआ है। इसके बाद आते हैं एशिया के मार्केट में, जापान के मार्केट में, यहाँ जो गिरावट है करीब डेढ़ परसेंट के आसपास है, यानी हमारी बैंक निफ्टी के अंदर जो गिरावट हुई है उसी के बराबर लगभग गिरावट है। हांगकांग की मार्केट में आप देखिए भयंकर यहाँ पर गिरावट है करीब पौने चार परसेंट की। शुक्र है हमारे बाज़ार, हमारा निफ्टी इतना नहीं गिरा, अगर इतना गिर जाता तो फिर सोचते कि इसमें क्या होता हमारा पोर्टफोलियो का।
इसके बाद चाइनीज़ मार्केट में लगभग पौने दो परसेंट की गिरावट है। तो अगर एशिया की मार्केट आप देखोगे, डेढ़ परसेंट आपका जापान गिरा है, हांगकांग में गिरावट पौने चार परसेंट की है, चाइनीज़ मार्केट में गिरावट कितनी है, पौने दो परसेंट की। तो इनके मुकाबले तो हमारा बाज़ार अगर आप देखोगे तो कितना गिरा है, सिर्फ पॉइंट एट सेवन परसेंट गिरा है। तो निफ्टी के अंदर गिरावट जस्टिफाइबल है, हमारी मार्केट उतना नहीं गिरा जितना हमारा एशिया के बाकी बाज़ार गिरे हैं। सेंसेक्स में भी ज़्यादा गिरावट नहीं है, बस निफ्टी बैंक ये तो हमेशा मार्केट के ज़्यादा वॉलेटाइल रहता ही है, तो यहाँ पर गिरावट जो है थोड़ी ज़्यादा है। बट अब सवाल ये आता है कि इस गिरावट के बाद कल का सेशन कैसा रहेगा। तो इसके लिए एक बार हम लोग पहले डेटा चेक करेंगे, सारा डेटा। सबसे पहले अब हम लोग चलते हैं यहाँ से एफ I S और डी I S का कोर्स ऑफ एक्शन कैसा है। तो ये हम लोग आ चुके हैं 28 सितंबर का डेटा। कैश मार्केट में एक बार फिर से यहाँ पर बेच करके गए हैं, एफ I S ने बेचा है सत्ताईस सौ करोड़ का और इंडेक्स ऑप्शन में नौ हज़ार दो सौ बावन करोड़ का भयंकर खरीदारी करके गए हैं। और जो हमारे रेगुलर फॉलोअर्स हैं वो जानते ही होंगे, जब भी ऐसा सेशन बनता है यानी कैश मार्केट में बेचा हो, यहाँ पर उन्होंने इंडेक्स ऑप्शन में ख़रीदा हो, तो अगले दिन का बाज़ार में भयंकर गिरावट हम लोगों ने ट्रेंड हमेशा नोटिस किया है। अब यहाँ से हमारे डी I S जो है लगातार खरीद रहे हैं, सत्रह हज़ार के नीचे मार्केट जब तक रहेगा डी I S की तरफ से सपोर्ट बना रहेगा, ये हमारे लिए एक पॉजिटिव फैक्टर है। इसके बाद अगर हम बात करें इंडिया विक्स जो कि बाईस के आसपास आ चुका है, ये हमारा बहुत ज़्यादा दूर आ चुका है, जो हमारा कंफर्टेबल जोन रहता है सोलह से अठारह के बीच का, तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा दूर आ चुका है, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर प्रेशर है। अब आप देखेंगे तो कल का जो डेटा था ना हमारा अपडेट नहीं हुआ था। आई थिंक जो लोग कल की वीडियो देखे होंगे उनको मालूम होगा कल का ही डेटा यहाँ पर अपडेट हुआ नहीं था, तो इसलिए हम लोग प्रॉपरली उसको रीड नहीं कर पाए। कल यहाँ पर कैश मार्केट में बेचा अट्ठाईस सौ करोड़ का, इंडेक्स ऑप्शन में उसके दुगना खरीद करके गए। आज आपने कैसा ट्रेंड देखा, बाजार खुला गैप डाउन, गैप डाउन के बाद थोड़ा सा ऊपर की तरफ गया, फिर से वापस सेल ऑन राइज आया और मार्केट ने फिर प्रीवियस जो लो था ओपनिंग के टाइम में उसको तोड़ा। इससे पहले यहाँ भी आप देखिए मार्केट में कैसा था, छब्बीस सितंबर को कैश मार्केट में पाँच हज़ार करोड़ का बेचा और इंडेक्स ऑप्शन में नौ हज़ार सात सौ पाँच करोड़ का ये लोग क्या करके गए, खरीदारी करके गए। तो कल का मार्केट कैसा था, कल का ही मार्केट हमारा गिरावट के साथ था। इससे पहले भी मार्केट जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर थोड़ा सा चेंज था सिनेरियो, बाकी ओवरऑल अभी जो डेटा बन रहा है वो ज़्यादातर कैसा बन रहा है, फिलहाल ज़्यादातर हमारा इसी तरह का बन रहा है। और इसके बाद आपने देखा कि मैक्सिमम मार्केट क्या हो रहा है, गिर रहा है। तो आज भी ये लोग लगभग नौ हज़ार करोड़ का यहाँ पर खरीदारी करके गए हैं। ये हमारा बहुत बड़ा चिंता का कारण है, इसीलिए कल आपको बहुत ज़्यादा कॉशियस रहना है, यानी कि बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना है। अग्रेसिवली आपको अगर दिखता है कि मार्केट का बॉटम है तो बॉटम होगा नहीं, आपको लगेगा कि मार्केट अपने टॉप पर आ गया है तो टॉप होगा नहीं, वहाँ से फिर आपको थोड़ा सा झटका देके मार्केट फिर एक नया हाई बना सकता है। इसी तरीके से जब आपको लगेगा कि मार्केट का बॉटम आ चुका है तो मार्केट फिर थोड़ा सा बाउंस बैक देके फिर आपको जो है नया लो बना सकता है। चांसेस किस साइड के बन रहे हैं फिलहाल इस वाले डेटा को देखने के बाद इस साइड के ज़्यादा बन रहे हैं। अब एक बार हम लोग पीसीआर रेशो चेक कर लेते हैं। कल तो काफ़ी कंफर्टेबल था और हमने कहा भी था कि पीसीआर रेशो के हिसाब से मार्केट ओवरसोल्ड है। अगर मार्केट कल गिरता भी है तो मार्केट में बाउंस बैक जरूर आएगा और आज आया भी, आपने देखा भी कि बाउंस बैक मार्केट के अंदर खुलने के बाद आया ज़रूर था।
शुरुआत करेंगे अब हम लोग फ्यूचर के ओपन इंटरेस्ट से। कंबाइंड ओपन इंटरेस्ट का हम लोग यहाँ पर डेटा देखने जा रहे हैं। ओ ओ ओ यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये भयंकर सिचुएशन है। आज यहाँ पर शॉर्ट बिल्टअप हुआ है। शॉर्ट बिल्टअप छोटा मोटा नहीं है, अभी तक का आप देखेंगे तो बहुत भयंकर है। लगभग छः महीने पहले ऐसा बना था शॉर्ट बिल्टअप, और उसके बाद आपने देखा था कि गिरावट बाज़ार के अंदर काफ़ी ज़्यादा डिप हुई थी, काफ़ी ज़्यादा मार्केट में गिरावट आई थी। तो अगर इस तरह का शॉर्ट बिल्टअप हुआ है तो मार्केट हमारा सोलह हज़ार छः सौ छियासठ से लेकर के सोलह हज़ार पाँच सौ तक के लेवल का डिप आपको दे सकता है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है इस डेटा के हिसाब से, जैसा अभी फ़िलहाल इसका जो कन्विक्शन है निकल करके आ रहा है। अब इसके बाद हम लोग आते हैं उनतीस सितंबर कल की पीसीआर रेशो कैसा है। कल के पीसीआर रेशो के हिसाब से तो देखा जाए ये तो फिलहाल पॉजिटिव साइड में है, कंफर्टेबल है, लेकिन पोजीशन देख लेते हैं कैसी बन रही है। कॉल राइटिंग यहाँ पर भयंकर अनवाइंडिंग हुई है कॉल राइटिंग की। इसके अलावा फ्रेश यहाँ पर कॉल राइटिंग हुई है कितने के लेवल पर, सत्रह हज़ार के लेवल पर। आज सत्रह हज़ार के लेवल पर थोड़ी बहुत नहीं है, बहुत ज़्यादा है, fifty seven lakh forty eight thousand one hundred के आसपास यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इतनी भयंकर कॉल राइटिंग काफ़ी लंबे समय के बाद होती हुई नजर आ रही है। और कल मंथली एक्सपायरी भी है, तो कल काफ़ी ज़्यादा आपको मार्केट सरप्राइज़ करेगा, और काफ़ी ज़्यादा नहीं बहुत ज़्यादा। सत्रह हज़ार के लेवल पर भयंकर रजिस्टेंस मार्केट ने बना लिया है। इसके बाद हमारा जो रजिस्टेंस है वो है सत्रह हज़ार एक सौ पचास पर, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी पोजीशन जो बन रही है वो अनकंफर्टेबल देखने में मिल रही है। सत्रह हज़ार एक सौ पचास का रजिस्टेंस है ऊपर की तरफ। नीचे में हम लोग आते हैं तो एक और लेवल पर आज कॉल राइटिंग है जो कि इकतालीस लाख शेयर्स आज यहाँ पर कॉल शॉर्ट करके बैठे हुए हैं ट्रेडर्स, कितने के लेवल पर, सोलह हज़ार नौ सौ के लेवल पर। तो लिटरली गाइस आज का जो डेटा है वो थोड़ा थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा रिस्की है। नीचे में हम लोग आते हैं तो मार्केट अगर कल गिरता है और अच्छी गिरावट लेता है तो सीधा हम लोगों को जो सपोर्ट कल मिलेगा ना वो हम लोगों को सोलह हज़ार सात सौ से लेकर के छः सौ पचास के बीच में ही मिल सकता है। यानी कि गिरावट के जो लेवल्स हो सकते हैं वो आपके लगभग तीन सौ पॉइंट तक के डाउन आपको मार्केट ले सकता है। इसके बाद आप आते हैं तो सोलह हज़ार आठ सौ पर स्मॉल सपोर्ट आपको मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपके जो ओपन इंटरेस्ट बिल्टअप हुए हैं पुट की साइड में थोड़े से ज़्यादा हैं, अठारह लाख के आसपास है। बाकी जो हाई कन्विक्शन है वो सोलह हज़ार पाँच सौ, सोलह हज़ार सात सौ के बीच में मार्केट एक हल्का फुल्का सपोर्ट लेता हुआ हम लोगों को नज़र आ सकता है। तो ये है फिलहाल आपका यहाँ से डेटा। अब हम लोग चलते हैं चार्ट के ऊपर। चार्ट पर जाने से पहले एक बार ग्लोबल मार्केट के इंडाइसेस और स्टॉक्स पर नज़र डाल लेते हैं। तो डॉलर इंडेक्स यहाँ पर हमारे लिए एक पॉजिटिव खबर है। डॉलर इंडेक्स लगभग आधा परसेंट गिरा है और ये गिरना ज़रूरी है अगर मार्केट को ऊपर जाना है। अब टाटा मोटर्स अमेरिका यूएस में कैसे परफॉर्म कर रहा है, पॉजिटिव है। एच डी एफ सी बैंक के अंदर गिरावट है, आई सी आई सी बैंक में तेज़ी है, विप्रो के अंदर क्या है, तेज़ी है। कितना तेज़ी है, एक परसेंट की तेज़ी है। इन्फोसिस में भी तेज़ी है लगभग कितना, पौने दो परसेंट का। तो आईटी सेक्टर के अंदर अब नीचे से बाइंग आना स्टार्ट हो चुका है यूएस मार्केट में, जो कि अच्छी बात है। इसके बाद हम लोग आते हैं गूगल के शेयर में। आज हल्का सा तेज़ी में है। टेस्ला का स्टॉक फ्लैट है, माइक्रोसॉफ्ट स्टॉक वापस से तेज़ी के अंदर आ चुका है। एप्पल का स्टॉक 140 डॉलर के लेवल को छूने के लिए तैयार हो रहा है। ये हमारे लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी साबित होगा अगर 140 डॉलर के नीचे आता है तो। अमेजन स्टॉक ये हमारे कंफर्टेबल जोन में बाय किया जा सकता है। यूएस के 10 साल की बॉन्ड यील्ड, ये भी हमारे लिए एक पॉजिटिव इंडिकेशन है, बाज़ार के लिए बहुत बड़ा पॉजिटिव इंडिकेशन है कि यहाँ पर पौने चार परसेंट की गिरावट है। तो अगर कल हमारा बाज़ार ओपन होगा गैप अप के साथ तो उसके लिए दो बड़े ट्रिगर रहेंगे, एक आपका यूएस के 10 साल की बॉन्ड यील्ड, तीसरा आपका दूसरा डॉलर इंडेक्स और तीसरा आपका क्रूड ऑयल। क्रूड ऑयल के अंदर फिलहाल आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर छियासठ सौ के लेवल के आसपास ये बना हुआ है, तो ये हमारे लिए अच्छी खबर है। अब आते हैं डाउ जोन्स के ऊपर। तो डाउ जोन्स यहाँ पर आज देखें तो हम लोग एक परसेंट तेज़ी के साथ चल रहा है। नैस्डैक में तेज़ी कितना है, लगभग साठ पॉइंट के आसपास का है। तो अभी डाउ जोन्स थोड़ा सा रेड में था, अब पॉजिटिव आ चुका है। बट यहाँ पर फिलहाल अभी हम लोग इसके ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि हम लोगों ने कल देखा ही था कि रात को तेज़ी काफ़ी अच्छी खासी थी, 200 पॉइंट से ज़्यादा की तेज़ी यहाँ पर आपका दो परसेंट की तेज़ी आपका नैस्डैक में थी, बट सारे के सारी क्लोजिंग होते के टाइम सारा चला गया। इसी तरह से अगर हम लोग आज का सेशन यहाँ पर देखें तो इसको हम लोग थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं। तो बाज़ार में क्या चल रहा है, सेल ऑन राइस का फॉर्मूला चल रहा है, जो कि हमने कल भी डिस्कस किया था। तो अभी इनका बाज़ार खुलने के बाद आप देख पा रहे हैं कि बाज़ार इनका खुलने के बाद ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन यहाँ पर इनके बाज़ार के लिए रेजिस्टेंस काफ़ी बड़ा बन चुका है। अगर बाज़ार यहाँ से जाता भी है तो फर्स्ट रेजिस्टेंस इनका ग्यारह हज़ार चार सौ बीस का फेस करेगा। समहाउ इसके ऊपर निकल भी जाता है तो हो सकता है कि यहाँ से फिर जो है सेलिंग आए और बाज़ार इनका वापस नीचे आए। तो अभी देखना ये बाकी है कि क्या इनके बाज़ार में भी सेल ऑन राइस का आज भी ट्रेंड बनता है या नहीं बनता। तो ये जो तेज़ी है अभी फ़िलहाल इसके ऊपर हम लोग भरोसा नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि इसका एक कारण और है, अगर यहाँ पर तेज़ी आ भी जाती है तो हमारे लिए सबसे बड़ा फैक्टर क्या रहेगा, तीस सितंबर का। कल उनतीस सितंबर फर्स्ट फैक्टर। सेकंड फैक्टर क्या है, रेपो रेट यहाँ पर आरबीआई की तरफ से कितना हाइक किया जाएगा। तो तीस सितंबर तक इसीलिए जो है खरीदारी करने से पहले मार्केट के अंदर थोड़ा सा एक डर का माहौल बना हुआ है। अब इसके बाद हम लोग आते हैं हमारी मार्केट कहाँ पर क्लोज हुई है, कहाँ पर चल रही है। तो देखिए निफ्टी हमारा कितना है, सोलह हज़ार आठ सौ अठावन पर क्लोज हुआ है और एसजीएक्स निफ्टी कहाँ पर चल रहा है, सत्रह हज़ार के ऊपर ट्रेडिंग कर रहा है। तो आजकल जो डेटा बन रहा है वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग नहीं है आपके सामने। आप भी जो वीडियो देख रहे होंगे कह रहे होंगे सर कि आप तो स्टार्टिंग में बोल रहे हो कि डेटा थोड़ा ख़राब बन रहा है, क्योंकि आप देखिए पीसीआर रेशो काफ़ी कंफर्टेबल है, लेकिन वहीं पोजीशन जो बन रही है, कॉल राइटिंग भयंकर हो रखी है। कहाँ पर हो रखी है, सत्रह हज़ार के लेवल पर। कितनी है, लगभग पचास लाख से ज़्यादा कॉल शॉर्ट करके गए हैं ट्रेडर्स। तो अगर ये कॉल ट्रेडर्स कॉल को शॉर्ट करके गए हैं यानी बेच करके गए हैं, तो अगर मार्केट इस हिसाब से कल गैप अप के साथ खुलता है तो फिर तो जो है ये सारे ट्रैप हो जाएंगे, और ट्रैप होते हैं तो फिर आप देख लेना कि मार्केट के अंदर कल क्या होगा। जो अभी तक पिछले एक महीने में किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया कल वो हो सकता है, यानी कि मार्केट या तो बड़े गैप अप के साथ खुले और गैप अप के बाद फिर आपको एक बड़ा डिप बना दे, या फिर मार्केट अगर बड़े गैप डाउन के साथ खुलता है तो फिर एक शार्प बाउंस बैक के अंदर आए, क्योंकि मार्केट अगर हम देखें तो ग्लोबल मार्केट में यूएस मार्केट के अंदर फिलहाल अभी तेज़ी बनी हुई है। तो जो डेटा बन रहा है ना, डेफिनेटली इसको हम भी एक्सेप्ट करते हैं आज कि डेटा आज का जो बन रहा है वो काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजिंग है।
इसीलिए कल का मार्केट कहाँ ओपन होगा इसको फ़िलहाल आज के वीडियो में प्रेडिक्ट करना काफ़ी डिफ़िकल्ट है, डिफ़िकल्ट नहीं काफ़ी डिफ़िकल्ट है। तो इसीलिए अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग फ़िलहाल एस जी एक्स निफ्टी के हिसाब से ही लेवल निकालेंगे। तो अभी देखिए हमारा मार्केट कहाँ पर क्लोज हुआ है। हमारा मार्केट एग्जैक्टली सपोर्ट लाइन के ऊपर क्लोज हुआ है। 17,800 का सपोर्ट था, अभी सपोर्ट लाइन आपको दिखना स्टार्ट हो चुकी होगी, ये जो ब्लू लाइन यहाँ पर आपको दिख रही है, तो एग्जैक्ट सपोर्ट लाइन के पास जाकर के बाजार बंद हुआ है। अब यहाँ से अगर सपोज मार्केट कल गैप अप ले जाती है, क्योंकि अभी जो ट्रेंड बन रहा है उसके हिसाब से तो डाउन, डाउनवर्ड ट्रेंड बना हुआ है। मार्केट जो है जाता है, रजिस्टर फेस करता है, फिर नीचे आता है, फिर रजिस्टर फेस करके फिर नीचे आता है। तो इस हिसाब से तो मार्केट को अगर बड़ा ब्रेक डाउन ब्रेकअप लेना है तो मार्केट को फिर 17,200 के ऊपर टिकना चाहिए। मार्केट खुलता कहीं पर भी है उससे मैटर नहीं करता, मार्केट 17,200 के ऊपर निकलता है तभी ब्रेकआउट आएगा, क्योंकि मार्केट ने एक डाउनवर्ड एक फॉलिंग चैनल के अंदर यहाँ से एक रजिस्टेंस बना लिया है, बड़ा रजिस्टेंस जो कि 17,200 का है। तो अगर सपोज समहाउ मार्केट 17,000 के ऊपर ही कल ओपन होता है, अगर कल 17,000 के ऊपर ही मार्केट ओपन होता है तो हम लोग आपको सबसे पहले टेलीग्राम के ऊपर लाइव अपडेट करेंगे कि कल मार्केट कहाँ पर जाएगा। बट फिलहाल अगर हम लोग माने कि मार्केट अभी जहाँ क्लोज हुआ है इसी के आसपास मार्केट कहीं पर ओपन होता है और मार्केट इसके बाद जाता है डिप में, तो कल मार्केट का जो बड़ा सपोर्ट रहेगा वो रहेगा 16,650 से लेकर के 700 के बीच में। ऊपर में मार्केट अगर आता है तो रजिस्टेंस मार्केट का है 17,000, पहला रजिस्टेंस 140 का, दूसरा 230 का। ये मार्केट के लिए कल रजिस्टेंस है सत्रह एक सौ चालीस से लेकर 17,230 का। 17,230 के लेवल को होल्ड कर लेता है तो अच्छी बात है, अदरवाइज मार्केट के अंदर फिर से हम लोग को सेल ऑन राइज का फॉर्मूला ही कल देखने के लिए मिल सकता है। सो, कल के लेवल्स एग्जैक्टली हम लोग डिस्कस करेंगे कल सुबह टेलीग्राम के ऊपर। तब तक के लिए thank you so much. Bank Nifty के लिए हम लोग सेकंड वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं कि बैंक निफ्टी के कल क्या लेवल हो सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much for listening, have a nice day.